न कर्मणामनारंभान् नैष्कर्म्यं पुरुषो अश्नुते न च संन्यसन आदेव सिद्धिं समधिगच्छति। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद गीता के तीसरे अध्याय का चौथा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, न कर्मणा मन आरंभान, अर्थात कर्म को आरंभ न करने से, नैष्कर्म्यम पुरुषो अश्नुते, अर्थात निष्काम कर्म पुरुष को प्राप्त नहीं होता। न च संन्यसन आदेव, अर्थात और न ही संन्यास से सिद्धिम समधिगच्छति, अर्थात स्थिर बुद्धि की सिद्धि की ओर मनुष्य जाता है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन को समझा रहे हैं कि यदि तुम कर्म को आरंभ नहीं करते हो तो इसका अर्थ ये नहीं है कि उस को न आरंभ करने का कोई परिणाम नहीं है। और जो व्यक्ति संन्यास ले लेता है, ऐसा अनिवार्य नहीं है कि वो व्यक्ति वास्तव में समधि अर्थात एक स्थिर बुद्धि को प्राप्त करता है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण जो है वो अर्जुन की जो शंका है उसको ठीक कर रहे हैं, क्योंकि अर्जुन के मन में जो शंका है वो यही है कि उनको लगता है कि यदि वो ये युद्ध नहीं करेंगे तो वो परिणामों से बच जाएंगे। वो ये सोच रहे हैं कि कर्म न करना वास्तव में बिल्कुल उसी के समान है कि व्यक्ति जो है वो इस संसार से आसक्ति नहीं रखता है, क्योंकि श्री कृष्ण ने अर्जुन से यही कहा है कि जो व्यक्ति स्थित प्रज्ञ है उस पर अंतर नहीं पड़ता कि समाज में क्या हो रहा है या संसार में क्या हो रहा है, और वो व्यक्ति वास्तव में संसार में हो रही घटनाओं के प्रति उदासीन रहता है। तो उसको यहाँ पर अर्जुन ने इस प्रकार से समझ लिया है कि उदासीन रहने का अर्थ हो गया कि आप कर्म ही ना करें। तो इसलिए यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन को बता रहे हैं कि कर्म ना करना, यदि तुम सोच रहे हो कि उसका कोई परिणाम नहीं है तो तुम ठीक नहीं सोच रहे हो। न कर्म करने के भी परिणाम होते हैं। और आगे वो यही बोल रहे हैं कि तुम कर्म ना करके ये सोच रहे हो कि तुम संन्यास ले लो और इस प्रकार से तुम्हें मुक्ति प्राप्त होगी, किंतु संन्यास ले लेने से मुक्ति प्राप्त नहीं होती। तो यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण वक्तव्य है जो कि श्री कृष्ण कह रहे हैं, क्योंकि वो यही कह रहे हैं कि संन्यास ले लेने से या कर्म ना करने से तुम वास्तव में इस संसार से मुक्ति प्राप्त नहीं करोगे। तो ये जो बात है, ये ऐसी बात है जो कि हमारे समाज में बहुत लोग हैं जो कि ठीक से समझ नहीं पाए हैं और इस कारण से हमारे समाज को बहुत हानि भी हुई है वास्तव में। क्योंकि आप यही देखेंगे कि हमें बार बार यही कहा जाता है कि सब त्याग दो, सब त्याग दो, जंगल में चले जाओ, संन्यास ले लो, सब त्याग दो, सब मोह माया है, इस प्रकार से बोला जाता है। किंतु यहाँ पर आप स्पष्ट देख सकते हैं कि श्री कृष्ण कह रहे हैं कि इस प्रकार से सोचना कि सब कुछ त्याग दिया जाए और जंगल में जाके बस केवल अप कुछ तपस्या की जाए, उससे हमें मुक्ति प्राप्त हो जाएगी, ये वास्तव में एक ठीक सोच नहीं है, इस प्रकार से बोल रहे हैं यहाँ पर। क्योंकि जो आ, हमारी स्थिति है हम सभी लोगों की, वो वास्तव में ऐसी है कि हम कुछ ना कुछ अपने साथ में लेके आए हैं। अर्थात हम इस संसार में जो आए हैं तो हम किसी न किसी परिस्थिति में इस संसार में आए हैं और वो जो परिस्थिति है वो ईश्वर ने ही हमारे लिए खड़ी की है और उस परिस्थिति में हमें कार्य करना होता है, क्योंकि ये जो कार्य हम कर रहे हैं उस परिस्थिति में जो कि हमारा कर्तव्य है, वो वास्तव में ईश्वर के दिया के द्वारा दिया हुआ ही एक कर्तव्य है। और ईश्वर ने हमें ये कर्तव्य इसीलिए दिया है ताकि हम इस संसार में इन कर्तव्यों का पालन करके अपनी जो कमियां हैं उनको समाप्त करके और उच्च स्थान को प्राप्त कर सकें। तो यदि हम ये जो ईश्वर दिया द्वारा दिए हुए कर्तव्य हैं इनका पालन नहीं करते हैं तो हम वास्तव में प्रगति कर ही नहीं पाएंगे। तो जब कोई व्यक्ति इन कर्तव्यों का पालन नहीं करता है और सोचता है कि मैं ये सब छोड़ छाड़ के जो है सब कुछ त्याग दूं और जंगल में चले जाऊं, तो वो वास्तव में जो ईश्वर द्वारा दिए हुए कर्तव्य हैं उनका ही पालन नहीं कर रहा है। तो उस प्रकार से उसकी जो उन्नति वास्तव में होनी चाहिए थी वो नहीं होती है। आप इसको ठीक इस प्रकार से समझिए कि जैसे आप ये जो पूरा संसार है ये वास्तव में एक क्रीड़ा स्थल है और आप इस संसार में एक खिलाड़ी हैं। तो आपको वास्तव में यहाँ पे जो खेल आपको दिया गया है वो खेलना ही है। यदि आप उसे नहीं खेलते हैं तो आप वास्तव में उन्नति नहीं करेंगे और इस प्रकार से आप वास्तव में जो मुक्ति बोली जाती है वो नहीं प्राप्त कर सकेंगे। तो जब हमें ये बोला जाता है कि तुम्हें त्याग देना चाहिए, तो वो जो त्याग यहाँ पे श्री कृष्ण ने बोला है वो वास्तव में कर्म का त्याग नहीं है, उन्होंने कर्म के फलों का त्याग बोला है। तो हमें अपने कर्मों के फलों का तो त्याग कर देना चाहिए, किंतु हम अपने कर्म को त्याग नहीं सकते। कर्म तो हमें ईश्वर ने दिया है एक कर्तव्य के रूप में, तो उसे तो हमें करना ही पड़ेगा। ठीक जैसे आप ये सोच लीजिए कि एक क्रिकेट मैच है, ये जीवन आप क्रिकेट मैच के रूप में समझ लीजिए और आप इसमें खिलाड़ी हैं और आपको वास्तव में ये जो मैच है ये खेलना ही है। अब यहाँ पे जो ज्ञानी व्यक्ति होता है वो वास्तव में इस खेल के परिणाम को सोच करके अपना खेल नहीं खेलता, वो केवल अपने खेल को उत्तम बनाने के लिए खेल खेलता है। तो आपको भी ठीक वैसे ही अपने जीवन को जीना है कि कर्म तो करना है किंतु कर्म के फलों को आपको त्याग देना है। और यदि आप क्रिकेट मैच खेलते ही नहीं हैं तो फिर तो आपका जो खेल है वो अच्छा होएगा ही नहीं। तो इसलिए यदि हम इस जीवन में कर्म करते ही नहीं हैं तो फिर तो हमारे जीवन में जो शिक्षाएं हमें मिलनी चाहिए थी वो हमें मिलेंगी ही नहीं, तो हम उस प्रकार से एक उत्तम व्यक्ति नहीं बन पाएंगे। तो ये बहुत ही दुर्भाग्य की बात है वास्तव में कि हमारे समाज में बहुत से लोग हैं जो कि आपको बार बार ये कहेंगे कि सब त्याग दो, सब त्याग दो, जंगल में चले जाओ, वहाँ जाके बस तपस्या करते रहो और ये संसार है ये तो मोह माया है, इस प्रकार से बोला जाता है। तो इससे बहुत हानि हमारे समाज को हुई है, क्योंकि वही है कि जो कर्तव्य हमें वास्तव में मिला है वो कर्तव्य हमने नहीं किया और हम बस जंगल में चले जाते थे लोग और कुछ करते नहीं थे, तो उस प्रकार से हानि ही होती है। ये जो वक्तव्य है कि सब छोड़ दो और जंगल में चले जाओ, ये उन लोगों के लिए ठीक है जिन्होंने कि अपने सभी जो जीवन के कर्तव्य हैं वो पूरे कर लिए हैं और अब उनका इस संसार में वैसे कोई रूप में उनका योगदान योगदान की अब कोई आवश्यकता नहीं है, तो अब वो जंगल में जाकर वहाँ पर तपस्या कर सकते हैं और ईश्वर की उपासना कर सकते हैं। किंतु कोई युवा व्यक्ति जो है वो अभी भी इस संसार में उसे रहना ही पड़ेगा, उसको अपने कर्तव्यों का पालन करना ही पड़ेगा, तभी वास्तव में वो निखर के आएगा और एक उत्तम व्यक्ति बन पाएगा। तो यहाँ पर ये मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि श्री कृष्ण ने विशेष रूप से कहा है कि आपको त्याग जो करना है वो केवल अपने कर्म के फलों का करना है, कर्म का नहीं करना है। तो ये कहना कि सब मोह माया है और सब कुछ त्याग के जो है जंगल में चले जाओ, ये एक उचित मार्ग नहीं है किसी के लिए भी जिसके पास में कर्तव्य हैं। केवल जब आपने अपने कर्तव्य पूरे कर लिए तब आप जंगल में जा सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए, वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।